नया आईबीएन7 हौसला है।
दावा arvind kejriwal का था, दावा आम आदमी पार्टी का था, हम बेईमानी, भ्रष्टाचार इनको एक फीसदी भी बर्दाश्त नहीं करेंगे। दिल्ली की जनता ने उन पर भरोसा किया, सत्तर में से सड़सठ सीटें दी, लेकिन जवाब में दिल्ली को क्या मिला? एक ऐसा कानून मंत्री जो फर्जी डिग्री के मामले में दिल्ली पुलिस के साथ दर दर भटक रहा है, दिल्ली पुलिस के सवालों का सामना नहीं कर पा रहा है। दिल्ली के पूर्व कानून मंत्री जितेंद्र तोमर की डिग्रियां अगर फर्जी साबित हो जाती हैं तो वो आम आदमी पार्टी पर इतना गहरा दाग होगा जिसे धोना मुश्किल होगा। सूत्र अब ये बता रहे हैं कि arvind kejriwal तोमर से बेहद नाराज है क्योंकि उन्होंने केजरीवाल को धोखा दिया, आधी अधूरी जानकारी मुहैया कराई। खुद आम आदमी पार्टी अब ये मानती हुई नजर आ रही है कि उसने पार्टी डिग्री वाले को कानून मंत्री बनाया। देखिए ये रिपोर्ट और उसके बाद बात करेंगे हमारे खास मेहमानों से।
भागलपुर की तिलका मांझी यूनिवर्सिटी के छात्र नाराज हैं। वो दिल्ली के पूर्व कानून मंत्री जितेंद्र तोमर के खिलाफ नारे लगा रहे हैं, उन पर अंडे फेंक रहे हैं। उनकी नाराजगी इस बात से है कि तोमर की फर्जी डिग्री मामले ने उनकी यूनिवर्सिटी का नाम खराब कर दिया। दिल्ली के पूर्व कानून मंत्री तोमर को अभी काफी कुछ देखना है। दिल्ली पुलिस उन्हें हर उस जगह ले जा रही है जहां-जहां से उन्होंने डिग्री हासिल करने का दावा किया था। तोमर की मुश्किल यह है कि वो जहां-जहां जा रहे हैं वहां-वहां दिल्ली पुलिस उनकी पोल खोलने का दावा कर रही है। कुल मिला के दिल्ली का ये पूर्व कानून मंत्री पुलिस की जाल में बुरी तरह से फंसता दिख रहा है।
जो भी इन्वेस्टिगेशन दिल्ली में आवश्यक है वो हम कर रहे हैं ताकि इस केस का जो भी रेलेवेंट एविडेंस है उसको हम जल्दी से जल्दी इकट्ठा कर सकें और न्यायालय के समक्ष पेश कर सकें।
दिल्ली पुलिस को भरोसा है कि वो जो कह रही है सही है, लेकिन पुलिस के इस भरोसे से तोमर को लेकर आम आदमी पार्टी और मुख्यमंत्री arvind kejriwal का आत्मविश्वास हिलता दिख रहा है। ibn7 को आम आदमी पार्टी के पुख्ता सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक आम आदमी पार्टी अब जितेंद्र तोमर को पार्टी से निकालने की तैयारी कर रही है। मुख्यमंत्री arvind kejriwal तोमर से बेहद नाराज हैं। सूत्रों के मुताबिक पार्टी का मानना है कि गलत दलील और गलत सर्टिफिकेट दिखाकर तोमर ने सबको अंधेरे में रखा। झूठी आरटीआई दिखाकर उन्होंने पार्टी को विश्वास में लेने की कोशिश की। वैसे शुक्रवार को अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में आम आदमी पार्टी ये तकरीबन मानती हुई नजर आई कि तोमर की फर्जी डिग्री को लेकर पुलिस की थ्योरी सही है।
तीस साल पहले कहीं कोई किसी की डिग्री है तो उसके लिए कोई जांच एजेंसी, कोई ऐसी संस्था हमारे पास नहीं है। अब कोई जांच अगर हो रही है, उसमें कोई सवाल उठ रहे हैं तो उसके लिए हमने अपने आंतरिक लोकपाल को मामला दिया है।
आम आदमी पार्टी की सरकार बने चार महीने होने को है। आखिर इतने दिनों बाद पार्टी ने तोमर का मामला क्यों आंतरिक लोकपाल को नहीं भेजा? जितेंद्र तोमर न सिर्फ दूसरी बार उनकी पार्टी की तरफ से विधायक बने हैं, बल्कि कानून मंत्री भी बने। आरोप लगने के बाद हमेशा आम आदमी पार्टी या तो इनकार या फिर दूसरे पर आरोप लगाने की मुद्रा में ही दिखाई दी। सवाल यह है कि क्या दिल्ली पुलिस तोमर को गिरफ्तार नहीं करती तो वो दिल्ली के कानून मंत्री बने रहते?
ये हो जाना चाहिए था। कम से कम कानून मंत्री ऐसे आदमी को नहीं बनाना चाहिए था जिसके बारे में इतना गंभीर आरोप लगा हो डिग्री फोर्ज करने का।
और आज ये कहकर के आप इतिश्री कर लेंगे कि आरटीआई की जानकारी गलत दे दी। जिम्मेवार कौन? जिम्मेवार कौन और इसकी कौन जिम्मेवारी लेगा?
अब सवाल arvind kejriwal की छवि का है, उनके और उनकी पार्टी के उन दावों का है जिनके सहारे उन्होंने दिल्ली की जनता का भरोसा जीता। भ्रष्टाचार और बेईमानी के खिलाफ उनकी जंग अब कटघरे में है। सवाल यह है कि क्या उनकी यह लड़ाई भी सिर्फ सत्ता के लिए ही थी और जनता हमेशा की तरह ठगी गई?
भ्रष्टाचार के मुद्दे को आम आदमी पार्टी ने जिस तरीके से जोर शोर से चुनाव के समय उठाया था, उसी मुद्दे पर आज पार्टी पूरी तरीके से बैकफुट पर आ गई है। तोमर के मुद्दे पर भी कुछ ऐसा ही हुआ। शुरू में पार्टी ने आक्रामक रवैया अपनाया, लेकिन अब पार्टी पूरी तरीके से घिरी हुई है और अब आने वाले दिनों में सबकी नजरें इसी बात पर रहेगी कि आखिरकार कब और किस तरीके से तोमर को आम आदमी पार्टी से निकाला जाता है। कैमरा पर्सन ऋषि के साथ अमित पांडे, दिल्ली, ibn7।
और अब बात आज के सवाल की। आज का हमारा सवाल जो हम आपसे पूछ रहे हैं, आपकी राय जानना चाहते हैं। सवाल है, क्या फर्जी डिग्री केस में फंसे तोमर पर केजरीवाल धोखा खाने का ड्रामा कर रहे हैं? हाँ के लिए टाइप कीजिए I B N seven space Y, नहीं के लिए I B N seven space N. अपनी राय हमें 51818 पर एसएमएस कर दीजिए। आपकी राय हम इसी बहस के आखिर में दिखाएंगे। इस मुद्दे पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं खास मेहमान, आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता के तौर पर हमारे साथ हैं आशुतोष, बीजेपी की तरफ से हैं संबित पात्रा, कांग्रेस की तरफ से हैं राजीव त्यागी और हमारे साथ हैं दिल्ली के पूर्व पुलिस कमिश्नर टीआर कक्कड़। सबसे पहले आशुतोष जी, जो बात सूत्रों के आधार पर आ रही है, क्या आप कंफर्म कर सकते हैं कि arvind kejriwal ये बात मानते हैं कि दिल्ली के कानून मंत्री रहते हुए फर्जी दलील उन्हें दी गई तोमर जी के द्वारा, फर्जी सर्टिफिकेट दिखाया गया और झूठी आरटीआई दिखाई गई, ये बात सही है?
नहीं, मैं जो बात आप कह रहे हैं वो माइकल से ऑफ द रिकॉर्ड बातचीत है या जो कुछ भी बातचीत है, मैं एक बात कहना चाहता हूं कि जिस तरीके से पिछले दिनों पुलिस की सूत्रों के हवाले से जो खबर आ रही है वो खबर हमारे लिए चिंताजनक है।
जी।
मन में आशंकाएं उमड़ती हैं, क्योंकि जो दस्तावेज उन्होंने हमको दिखाए थे वो दस्तावेज हमको असली लगे, उस दस्तावेजों में गड़बड़ी नहीं नजर आई। साथ ही साथ उस कॉलेज के जो प्रिंसिपल थे उन प्रिंसिपल ने भी एफिडेविट देके दिल्ली हाईकोर्ट में कहा है कि इनके दस्तावेज सही हैं और उन प्रिंसिपल का interview Hindustan Times, Times of India जैसे दो तीन बड़े प्रमुख अखबारों में काफी विस्तार से छपा था। तो हमारे पास इसका कोई कारण नहीं था कि हम उनके कागजों पर या दस्तावेजों पर किसी तरीके का शक करें, लेकिन जो जानकारी अब हमें मिल रही है वो जानकारी निश्चित रूप से चिंताजनक है और उससे मन में कई सवाल खड़े होते हैं। लेकिन फिर भी मैं कहूंगा कि मामला अभी भी अदालत के सामने विचाराधीन है और अदालत को इस बात का हक है कि वो ये साबित करे कि ये पेज, ये दस्तावेज असली हैं, नकली हैं, फर्जी हैं या क्या है।
संबित पात्रा, आप संतुष्ट हैं इस जवाब से?
देखिए, कहीं ना कहीं arvind kejriwal एस्केप रूट ढूंढ रहे हैं और इसमें कोई दो मत नहीं है। आपको ध्यान होगा जिस दिन जितेंद्र तोमर का अरेस्ट हुआ था उस दिन जो पहला बयान मनीष सिसोदिया जी से और बाकी आम आदमी पार्टी के प्रवक्ताओं से आया वह था कि ये सब मोदी जी के कहने पर सेंट्रल गवर्नमेंट कर रही है और एक इमरजेंसी का सिचुएशन दिल्ली पर लगाना चाहती है। आज क्या आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता यही कहेंगे? देखिए, बार-बार हम जितने प्रवक्ता हैं हम एक बहुत कॉमन शब्द का इस्तेमाल करते हैं, उसका नाम है कानून को अपना काम करने देना चाहिए। कई बार हम समझ नहीं पाते हैं कि ये इतना कॉमनली हम लोग यूज करते हैं। आज मालूम पड़ रहा है कि कानून को अपना काम करने देना चाहिए का अर्थ क्या होता है। इससे पहले कि कानून अपना काम करे, हमें आउट ऑफ द टर्न कभी नहीं बोलना चाहिए, ये नहीं कहना चाहिए कि इमरजेंसी वाली सिचुएशन क्रिएट करने की कोशिश कर रही है। जब कानून ने आपके घर के दरवाजे खटखटाए तब कोऑपरेशन करिए, इंतजार करिए। अगर वो किसी प्रकार से भी गलत काम उन्होंने नहीं किया था तो आपको घबराने की क्या आवश्यकता थी, वो छूट के आ जाते। आज आपको कहीं ना कहीं मालूम पड़ रहा है, आप लोग आरटीआई एक्टिविस्ट थे, याद रखिए अरविंद जी आरटीआई एक्टिविस्ट से अपने जीवन को उन्होंने आरंभ किया। वो बोल रहे हैं कि आरटीआई के जो दस्तावेज मुझे दिखाए गए वो गलत थे, वो कहीं ना कहीं फर्जी थे। आप बताइए, आपने यह भी कहा था कि चुनाव में प्रत्येक कैंडिडेट जो उतरता है विधानसभा में सबकी क्रेडिबिलिटी की जांच होती है, उनकी जांच के बाद ही उन्हें टिकट दी जाती है। तो किस प्रकार से जांच किया गया? क्या जांच करने के बाद आपने उनको टिकट दिया? आज आप कह रहे हैं कि इंटरनल लोकपाल जांच करेगी। अब जांच करके क्या होगा जब पूरी जांच पुलिस ने कर ली और जो हकीकत देश देख रहा है वो बहुत ही शर्मनाक है।
राजीव त्यागी जी, क्या arvind kejriwal जी को गुस्सा आया, ये बताया जा रहा है आम आदमी पार्टी के सूत्रों के हवाले से, और वो बेहद नाराज हैं कि उनको झूठ बोला गया, तोमर साहब लगातार उनसे झूठ बोलते गए और उसके बाद जाकर आंतरिक लोकपाल अब जांच कर रहा है, जबकि दिल्ली दिल्ली पुलिस की जो कार्रवाई है वो होनी शुरू भी हो गई है। एक एक जगह जाकर ना फिजिक्स लैब पहचान पा रहे हैं, ना उस कॉलेज की टॉयलेट को पहचान पा रहे हैं तोमर साहब। ऐसे में आम आदमी पार्टी के बड़े-बड़े दावे क्या आपको लगता है खोखले साबित हो रहे हैं?
देखिए, दो पंक्तियाँ कहता हूँ मैं कि जब भी जी चाहे नई दुनिया बसा लेते हैं लोग, एक चेहरे पे कहीं चेहरे लगा लेते हैं लोग। तो निश्चित रूप से केजरीवाल जी माहिर हैं चेहरों पे चेहरे लगाने के लिए, और वो दिखाते ही हैं कि उनसे ज़्यादा शरीफ, उनसे ज़्यादा राजा हरिश्चंद्र कोई भी भारतीय राजनीति में नहीं है। ऐसा नहीं है केजरीवाल जी, लोग बाग सब समझते हैं, लोग बाग आपको देख रहे हैं। इस मुद्दे पे मैं अगर आऊं तो उस पे आप देखेंगे 120 दिन से फर्जी डिग्री वाला मामला चल रहा है, टीवी चैनल्स पे चल रहा है, न्यूज़पेपर्स पे चल रहा है, सबको पता है कि फर्जी डिग्री है। यहां तक कि पहली एक बार जब डिबेट में मैं गया इस विषय पे तो मैंने एलएलबी के साथ साथ बीएससी की डिग्री भी फर्जी बताने का काम किया था चैनल पे, और कहा था कि मैं चैलेंज देके कह रहा हूं कि ये फर्जी डिग्री है। लेकिन उसके बाद भी आम आदमी पार्टी नहीं जागे और आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता निश्चित रूप से अपनी गलती को दूसरे के पाले में डालने की कोशिश करें, तो ये चिंता का विषय भारतीय लोकतंत्र के लिए है, नंबर एक। दूसरा विषय मैं कहना चाहूंगा कि जो कानून की बात कर रहे हैं आज लोग बाग, कह रहे हैं कानून आपके दरवाजे पर जाता है तो कानून को आपको मदद करनी चाहिए, तो निश्चित रूप से कठेरिया जो केंद्र में मंत्री भारतीय जनता पार्टी के, जिन्होंने मेक इन इंडिया के तहत फर्जी डिग्री बनाने का काम किया, फर्जी मर्ग अंक तालिका भरने का काम किया, तो उस पर भी जांच होनी चाहिए और दिल्ली पुलिस को केंद्रीय मंत्री जो भारतीय जनता पार्टी के उनके उनके विरुद्ध भी जांच करनी चाहिए।
आकाश,
उनको स्मृति ईरानी के बारे में भी जांच करनी चाहिए, जो येल यूनिवर्सिटी के एक सर्टिफिकेट को डिग्री बताने का काम करती हैं, और वो 2004 में तो बीए सेकंड ईयर में होती है और 2014 में पहुंचते पहुंचते वो बीए फर्स्ट ईयर में आती है।
संबित,
मुझे हंसी आती है इस बात पे कि 10 साल में एक व्यक्ति ऐसा जिसकी शिक्षा घटी हो, तो मुझे ये कहने में कोई गुरेज नहीं है कि नैतिकता की बात कम से कम भारतीय जनता पार्टी और आम आदमी पार्टी ना करे तो बेहतर हो
संबित आपका जवाब देना
हाँ, मैं
इस विषय पर।
चाह रहे हैं। जी संबित,
इसका, मैं इसका तफसील से उत्तर देता हूं। बहुत गंभीर आरोप लगाए हैं। जब नंबर वन कठेरिया पे कहा गया, ये हाई कोर्ट के ऑर्डर हैं, ये ऑर्डर है 20/3/2015 के, मार्च महीने के हैं, इसी साल के। उसमें बाइज्जत बरी किया गया है कठेरिया साहब को। आप चाहें तो ये चिट्ठी का प्रति मैं आपको भी भेज सकता हूं और तमाम पैनलिस्ट को भेज दूंगा। आप चाहें तो मैं नंबर भी बता दूंगा।
ये जो आप कार्य, ये चीज दिखा रहे हैं, अंक तालिका वाला नहीं दिखा रहे हाई कोर्ट ने।
ए, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड,
संबित पात्रा जी, हाई कोर्ट ने अंक तालिका पे कोई निर्णय नहीं दिया, डिग्री पे निर्णय दिया है।
एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक मैं ये, मैं, मैं, मैं ये बीच में देखिए आकाश जी, ऐसे बीच में लड़ाई वाली रा-, राजनीति में नहीं कर सकता।
अंक तालिका में जो उन्होंने नंबर भरे हैं उस पर कोई निर्णय नहीं आया अभी। नहीं, लड़ाई वाली राजनीति नहीं है, ये तो सच की राजनीति है, झूठ की राजनीति है।
आपने, आपने प्रश्न पूछा, अब मेरा उत्तर कृपया करके सुन लीजिए।
और आपको भी इसी तरह से आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता जिस तरह से खेद जता रहे हैं, इस तरह से खेद जताना होगा आने वाले समय में, आपको भी खेद जताना होगा।
इस तरह बीच की तू तू मैं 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 बिल्कुल नहीं करना चाहूंगा। आप बोल लीजिए
संबित पात्रा जी, मेरा प्रश्न जो है अंक तालिका को लेकर के, डिग्री
आकाश जी, आप जब, जब, आ, आ,
एक
को लेकर के नहीं है।
जब ये बोल ले कांग्रेस के
ठीक
अंक
प्रवक्ता, तब
ठीक राजीव जी,
तालिका में उन्होंने नंबर अपने आप भरे हैं, उस
आप मुझे बोलने बोलिएगा।
रा, रा, राजीव जी बिल्कुल आपका पॉइंट साफ है एकदम, अब संबित जवाब दे रहे हैं।
पर क्या कहना है आपका? बिल्कुल साफ पॉइंट है।
हाँ मैं आ, अब मैं उत्तर देता हूं।
सभी जी जवाब दो।
कठेरिया जी का तो ये ऑर्डर है कोर्ट का, आप ऑर्डर भेज रहा हूं, बाइज्जत बरी, किसी प्रकार का उन पर आरोप नहीं है। स्मृति ईरानी, ये ये क्या हो रहा है?
मार्कशीट पर नहीं है अभी भी, मार्कशीट पर नहीं है संबित पात्रा, मार्कशीट पर नहीं है।
आप आप इनको रोक लीजिए, मैं उत्तर दे दूं या मैं शांत होकर बैठा हूं?
आपको भी खेद जताना होगा, एक टाइम ऐसा आएगा।
हाँ, अब मैं उत्तर, अब स्मृति ईरानी जी का सुन लीजिए। अब ये कोर्ट का नहीं मानते हैं तो मैं भी कुछ नहीं कर सकता। अब स्मृति ईरानी जी का आप देखिए, there is a difference between misprint and forge document. मैं उदाहरण देके समझाता हूं। जब आदरणीय सोनिया गांधी जी ने अपना पहला एफिडेविट भरा था तो उन्होंने लिखा था कि मैंने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के लिनॉक्स स्कूल से अंग्रेजी की पढ़ाई की है। इस पे सुब्रमण्यम स्वामी जी ने कोर्ट में केस दाखिल किया। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से उत्तर मांगा गया। कैम्ब्रिज ने कहा नहीं, हमारे कैंपस में कोई लिनॉक्स स्कूल नहीं है जहां सोनिया जी ने पढ़ा हो। कोर्ट ने जब सोनिया जी से पूछा कि आपने फिर ऐसा एफिडेविट क्यों दिया, तो सोनिया जी ने लिखा मुझसे, मेरे सेक्रेटरिएट से मिसप्रिंट हो गया है, टाइपिंग एरर हो गया है। कोर्ट ने स्वामी जी को कहा have a large heart, let the matter rest, इसको हमें बंद करते हैं।
मेरे को जवाब चाहिए अंक तालिका में नंबर भरने के कठेरिया जी के।
इसी ठीक ये प्लीज
एक एक
आप देखिए, आप
प्लीज
मिनट एक मिनट।
वो काम कर रहे हैं संबित पात्रा ji, to defend self weaknesses curse others.
प्लीज, इस तरह से नहीं, इस तरह से नहीं, इस तरह से नहीं, इस तरह आकाश जी डिबेट नहीं हो पाएगा।
आप वो काम कर रहे हैं कि अपनी वीकनेसेस को डिफेंड करने के लिए आप दूसरे
हम कर्टसी के साथ, शिष्टाचार के साथ डिबेट
राजीव जी
को कर्स करने का काम कर रहे हैं, दूसरे पे आपत्ति विपत्ति करने का काम कर रहे हैं।
कर रहे हैं। मैं उत्तर दे रहा हूं जो प्रश्न पूछे गए हैं। मैं इस तरह तू तू मैं मैं लड़के डिबेट नहीं करना चाहूंगा।
वो काम मत करिए संबित पात्रा। मुझे ये बताइए, कठेरिया वाले मामले पे आप क्या करने जा रहे हैं?
आप पहले आप पहले कांग्रेस के प्रवक्ता को कहें कि शांतिप्रिय तरीके से वो मुझे सुन ले, उसके बाद जो पूछेंगे वो मैं
कठेरिया के विषय पे आप क्या निर्णय लेने जा रहे हैं? जिन्होंने अपनी अंक तालिका में नंबर खुद भरने का काम किया, क्या मेक इन इंडिया के
राजीव जी,
बताऊंगा।
तहत अंक तालिका भरने का काम
एक
नहीं
भारतीय जनता पार्टी करेगी?
सेकेंड,
राजीव जी सिर्फ एक मिनट, आपका जो पहले पार्ट का उनकी तरफ से उन्होंने जवाब दिया, लेकिन
हाँ नहीं नहीं,
नहीं, कोई जवाब नहीं।
सेकंड नहीं नहीं स्मृति,
सुन लीजिए, सुन लीजिए, मैं अपना
डिग्री पे उन्होंने जवाब दिया, अंक तालिका पे कोई नहीं,
आप चाहे तो वापस
पूरा विषय कंप्लीट कर लूं,
मार्कशीट पे कोई जवाब नहीं है।
नहीं, आप चाहे तो वापस
अंक तालिका
मैं अपना पूरा
पूछिए ना।
को अगर वो नहीं समझ पा रहे तो बता दूं, मार्कशीट
पूरा विषय कंप्लीट कर लूं,
एक
की बात कर रहा हूं मैं।
मैं अपना पूरा विषय कंप्लीट कर लूं, इस तरह नहीं लड़ाई चलने वाली है।
एक मिनट, जवाब पूरा ना, आप वो स्मृति ईरानी पे जवाब दे रहे हैं।
मैंने सोनिया जी का कहा, कोर्ट ने उनको कहा कि ठीक है छोड़ दीजिए।
नहीं नहीं, मुझे बताइए ना आप, मुझे ये बताइए कि स्मृति ईरानी वाले विषय पे और कठेरिया वाले विषय पे क्या सरकार उनकी गिरफ्तारी करेगी?
अरे आकाश जी, आप कंट्रोल कर रहे हैं डिबेट को या डिबेट को राजीव जी कंडक्ट कर रहे हैं? ये पहले निर्णय लीजिए, ये पहले निर्णय लीजिए कि आप डिबेट कंट्रोल करेंगे या राजीव जी डिबेट कराएंगे।
राजीव जी एक मिनट, वो पार्ट सुन लें जो सेकंड पार्ट उनके आंसर का।
अब आ, ये तो मैंने सोनिया जी का विषय कहा।
जी समझ जी आप बोले।
अब थोड़ा सा
मैं आपको चैनल पे बैठ करके
नहीं एक मिनट राजीव जी,
मैं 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 आशीष
बिल्कुल संजीदगी के साथ आरोप लगाने का काम
राजीव जी,
आकाश जी, आकाश जी बड़े
कर रहा हूं।
राजीव जी एक मिनट, राजीव जी,
विनम्रता के साथ यहाँ सब लोग बैठे हैं, इस तरह तू तू मैं मैं की डिबेट में पार्टिसिपेट करना उचित नहीं होगा।
कठेरिया जी ने अपनी मार्कशीट खुद भरने का काम किया। क्या भारतीय जनता पार्टी की सरकार, क्या मोदी जी की सरकार इस बार जाकर के जांच कराएगी कठेरिया जी
आ, आकाश जी,
राजीव जी, राजीव जी एक मिनट, एक मिनट, बात पूरी नहीं दीजिए ना।
की?
एक जो सेकंड पार्ट है वो तो आंसर का पूरा नहीं हुआ अभी।
हाँ देखिए, कठेरिया जी के मामले में तो मैंने हाईकोर्ट का बरी ऑर्डर दिखा दिया। अब उस कोर्ट को अगर कांग्रेस नहीं मानती है तो मैं भी कुछ नहीं कर सकता, आपको मैं भेज भी देता हूं डॉक्यूमेंट।
अभी भी झूठ बोल रहे हैं, अभी भी झूठ बोल रहे हैं।
और राहुल गांधी, देखिए राहुल गांधी जी पे मैं आ जाता हूं।
एक मिनट, वरना इसी पे अटक जाएगी सारी बात।
रा, हाँ, रा, एक नहीं नहीं नहीं, नहीं एक सेकंड, मैं कम, मैं अपना विषय पूरा करूंगा, बीच में जितना इंटरफेरेंस होगा उतना टाइम लेके कंप्लीट करूंगा।
नेक्स्ट पार्ट जी जी जी
राहुल गांधी जी ने 2014 के अमेठी के चुनाव में अपने एफिडेविट में लिखा कि मैं कैम्ब्रिज ट्रिनिटी के यूनिवर्सिटी से मैंने डेवलपमेंटल इकोनॉमिक्स किया है, मैंने एमफिल पास किया है और मैं 1994, 95, 6 में, 6 में ये कोर्स कंप्लीट की है, जबकि गलत पाया गया। कैम्ब्रिज ने कहा वो 2000,
मैं इसका जवाब देना चाहूंगा।
मैं कल भी आपके चैनल पे जवाब दिया था,
2004, 2006 में राहुल गांधी थे, वो एक सब्जेक्ट में फेल हुए थे।
एक मिनट एक मिनट
उन्होंने डेवलपमेंटल इकोनॉमिक्स में नहीं की थी
एक मिनट,
मैं इस पर जवाब देना
क्योंकि
संबित जी
चाहूंगा।
डेवलपमेंटल इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट था ही नहीं,
संबित जी संबित जी
देखिए, आप जवाब जवाब
डेवलपमेंटल
स्पेसिफिक
सुन लीजिए संबित पात्रा इस मामले में मामले में
स्टडीज सब्जेक्ट था। और दूसरी बात, राहुल गांधी जी का नाम कैम्ब्रिज में राहुल विंसी के नाम से था, राहुल गांधी के नाम से था नहीं। राहुल गांधी जी ने माफी मांगकर कहा कि ये टाइपिंग एरर हुआ है, इसे
संबित जी
बिल्कुल नहीं।
सुधार लिया जाए।
देखिए, ऐसे मैं बताना चाहूंगा,
इसलिए टाइपिंग एरर
संबित जी, इतनी सारी पुरानी बातों
राहुल गांधी जी ने
और फॉर्ज
में जाने के बजाय आपका जो
सेंट कोलंबस स्कूल से अपनी शिक्षा
डॉक्यूमेंट्स, इन
आपका जो आंसर
शुरू की,
दोनों में फर्क
था वो केंद्रीय
स्कूली शिक्षा शुरू
जानिए।
मंत्री पे
की। दून स्कूल में
जो जितेंद्र तोमर ने किया
स्पेसिफिक था।
इक्यासी से तिरासी के बीच में राहुल गांधी पढ़े।
है वो फॉर्ज डॉक्यूमेंट्स हैं।
उसके बाद सेंट स्टीफन कॉलेज में 1989 में पढ़ने गए।
उन्होंने अपने मार्कशीट, उन्होंने, उन्होंने अपने माइग्रेशन सर्टिफिकेट, उन्होंने आरटीआई की जानकारी, उन्होंने अपनी एफिडेविट और उन्होंने अपनी डिग्रीज सभी कुछ फोर्ज किया है।
उसके बाद जब उनके पिता की हत्या हो गई और निश्चित रूप से वो शहीद हो गए राजीव गांधी जी, उसके बाद आकाश जी वो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी चले गए क्योंकि सिक्योरिटी थ्रेट था पूरी फैमिली को।
फोर्ज में, फॉर्जरी में और मिसप्रिंट में फर्क
एक मिनट
मैं बता देता हूं, पूरा आपको ज्ञान
होता है।
एक मिनट, आप दोनों को थोड़ा सा रोक रहा हूं, आप दोनों को रोक रहा हूं क्योंकि इस वक्त एक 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 और मेहमान है मेरे साथ में।
दुरुस्त कर देता हूं, उसके बाद आप ये विषय नहीं उठाएंगे। नहीं नहीं नहीं, जरूरी जवाब जब नहीं, ये जवाब जवाब दे दूं राहुल गांधी जी के बारे में।
आप आपका जवाब तो हमने
हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से अपने कोर्स परस्यू करने के बाद रॉलिंग्स कॉलेज में 1994 में राहुल गांधी जी ने बीए की डिग्री प्राप्त की।
अरे मैंने, मैंने कहा, मैं कहां मना कर रहा हूं, राहुल गांधी जी ब्रह्मर्षि हैं, वो ब्रह्मर्षि राहुल गांधी है।
उसके बाद एमफिल की डिग्री रॉल विंसी के नाम से, क्योंकि सिक्योरिटी थ्रेट थी और वो अंडर कवर थे, क्योंकि
मैं तो उनके एजुकेशन पे कोई
देखिए, एक मिनट
गांधी परिवार से ऑलरेडी दो लोग बाग शहीद हो चुके थे देश के लिए, इंदिरा गांधी जी और राजीव गांधी जी।
सवाल नहीं उठा रहा हूं। वो ब्रह्मज्ञानी है, ब्रह्मर्षि है, बहुत पढ़ाई लिखाई की है, तो उस पर थोड़ी मैं कुछ बोल रहा हूं, मगर उनसे टाइपिंग एरर हो
क्या भारतीय जनता पार्टी चाहती गांधी परिवार और शहादत देता रहे? क्या भारतीय जनता
एक मिनट
गया था,
पार्टी चाहती है कि हमेशा गांधी परिवार शहादत देता रहे देश के
एक मिनट, आप दोनों को आप दोनों को
उनसे टाइपिंग
लिए? और
रोक रहा हूं,
मिस्टेक हो गया था।
गांधी परिवार तैयार है शहादतों के लिए, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के झूठ के आगे कभी गांधी परिवार और कांग्रेस झुकने का काम नहीं करेगी।
वो ब्रह्मर्षि है, ये तो मैं मान, मान रहा हूं।
और एमफिल की डिग्री भी उन्होंने ट्रिनिटी कॉलेज कैम्ब्रिज से प्राप्त करने का काम किया।
एक मिनट, आप दोनों को रोक रहा हूं। टीआर कक्कड़ साहब हमारे साथ हैं। कक्कड़ साहब, आपने अपने समय में भी देखा होगा, लेकिन इस वक्त भी इस वक्त भी
सिर्फ झूठ और झूठ। और एक बात और कह दूं मैं, सुनिए, बहुत जरूरी बात कह रहा हूं। अब की बार निश्चित रूप से नक्कालों की सरकार और जालसाजों की सरकार, जालसाजी करने का काम भारतीय जनता पार्टी भी कर रही है और आम आदमी पार्टी
नहीं नहीं, मैं राहुल गांधी जी के शैक्षण पे कोई सवाल नहीं उठा रहा हूं। वो ब्रह्म, ब्रह्मज्ञानी है, वो बहुत ज्ञानी है,
ठीक ठीक ठीक,
भी कर रही है।
इसमें कोई शक नहीं है, मगर उन्होंने टाइपिंग मिस्टेक कर
राजीव जी राजीव जी राजीव जी, एक मिनट
नहीं नहीं नहीं, जालसाजों की सरकार है भाई।
दिया था, यही कह रहा हूं।
आप झूठ बोलते हैं, आप वादा
एक मिनट एक मिनट, अच्छा
सोनी सोनी जी
खिलाफी करते हैं, लोग
थोड़ी देर के लिए
बोलने दीजिए इनको,
सपने दिखा के सपने पूरे नहीं
कक्कड़ साहब
अपनी मन की भड़ास निकालने
करते हैं।
कक्कड़ साहब कक्कड़ साहब, क्या आपको
दीजिए इन दोनों को, फिर आपको
शांति से
ऐसा लगता है,
तथ्य बता दूंगा मैं।
रहिए, शांति से।
कक्कड़ साहब, क्या आपको लगता है कि दिल्ली पुलिस अनड्यू प्रेशर में थी जहां तक कि तोमर साहब की कानून की डिग्री का मामला था?
देखिए, दिल्ली पुलिस को अब आप उन पर ब्लेम लगा रहे हैं। दिल्ली पुलिस किसी भी अनड्यू प्रेशर में नहीं थी। बार काउंसिल के कंप्लेंट था, उन्होंने एक उसकी छानबीन की। अब ये तो एस्टेब्लिश हो गया है कि तोमर ने दोनों डिग्रीज जो हैं वो फर्जी दी हैं और फर्जी डिग्रीज की बेसिस पे जो कुछ उन्होंने किया है किया है। अब जो पुलिस कर रही है वो केवल जो छोटी-छोटी कड़ियाँ होती हैं केस को प्रूव करने के लिए, मजबूत करने के, प्रूव तो केस हो ही गया जब एविडेंस है कि ये सब कुछ फर्जी है। अब वो कड़ियों को जोड़ना होता है और केस को मजबूत करने का उनको ले गया, उनको पूछा कि कहाँ है टॉयलेट कहाँ है, वो प्रिंसिपल का कमरा कहाँ है, कौन सा जगह था। सो इससे पता लगता है कि वो वहाँ पे कभी गए नहीं है और ना ही उनको उसको जानकारी है। मुझे हैरानगी इस बात की है कि आज आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता इतने चुप बैठे हुए हैं, नहीं तो पिछले जब भी डिस्कशन हुई है उन्होंने सब पर ब्लेम किया है, हम हम लोगों पर ब्लेम किया है कि पुलिस प्रेशर में है, इमरजेंसी लगा दी गई है और ये हुआ है। झूठ पर झूठ बोलते गए, सब झूठ पर झूठ बोलते गए। मेरा ख्याल में कुछ ऐसी पॉलिसी बना दी है आम आदमी पार्टी ने कि जब भी कोई उनके खिलाफ कुछ चीज़ आती है तो इतना झूठ बोलो, इतना झूठ बोलो कि कुछ लोगों को तो यकीन हो जाए कि सबको ब्लेम करो, अपने आप को ब्लेम नहीं करना है। बड़ी अच्छा लग रहा है कि आज आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता जो हैं आशुतोष जी बिल्कुल चुप बैठे हुए हैं, क्योंकि रियलाइज कर लिया कि इतना झूठ बोलने के बाद भी सच एस्टेब्लिश नहीं हो सकता है, क्योंकि झूठ के पांव नहीं होते हैं, सच तो सच ही होता है। तो मेरी मेरी के, केवल उनसे इतनी गुजारिश है, उनसे इतना निवेदन है कि तथ्यों को जान लिया करिए पहले, इससे पहले कि सारी दुनिया को आप ब्लेम करिए, उनको झूठा साबित करने की कोशिश और रिटर्न में आप स्वयं झूठे साबित हो गए इस वक्त। तो केस तो प्रूव हो चुका है, कड़ियाँ केवल जोड़ी जा रही हैं और वो बड़ी जल्दी। और अब ये इंटरनल जो है वो क्या लोकपाल, अरे साहब ऐसा नहीं होता है, कभी ऐसा नहीं होता है। अगर कभी जुडिशियल इंक्वायरी, मजिस्ट्रियल इंक्वायरी होती है, उसके बाद पुलिस जो है वो उस पर अगर केस करती है।
जी ठीक है, कक्कड़ साहब, कक्कड़ साहब आपका सवाल साफ है, आशुतोष का जवाब।
यहाँ पे उल्टा हो रहा है, यहाँ पे उल्टा हो रहा है, पुलिस ने प्रूव कर दिया और अब अब
आशुतोष जी, आशुतोष जी
जी।
लोकपाल पे जा रहे।
ठीक है, आशुतोष जी का जवाब ले ले।
लोकपाल क्या करेंगे?
कक्कड़ साहब आशुतोष जी का जवाब ले ले।
एट the most वो ये कहेंगे है या नहीं है।
हेलो
ये भी पूछ लीजिए, लोकपाल को उनको बाहर का रास्ता दिखा देते इन्होंने, एडमिरल रामदास।
भाई, मैं सबसे पहले सबसे पहले सबसे पहले मैं अपने टीवी के साथी संबित पात्रा, राजीव त्यागी जी का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूं, क्योंकि मुझे लग रहा था कि आज मैं थोड़ा मुश्किल में फंसूंगा, लेकिन दोनों ने एक दूसरे के कपड़े फाड़कर ये साबित कर दिया कि भाई उनके कबर्ड में किस तरीके के झूठ फरेब है, है ना।
कपड़े देखिए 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 सुनिए आशुतोष जी, मैं आपसे आग्रह करूंगा आप भी आज चैनल पे रोने का काम मत करिए।
मैं मैं इसीलिए चुपचाप बैठा हुआ था।
आप पहले भी रो चुके हैं कई बार चैनल पे। ये सब रोने गाने की बात मत करिए, कपड़े फाड़ने
मैं
आशुतोष जी,
की बात मत करिए।
मैं मैं
आशुतोष जी आपने कम से कम
जब आपके कपड़े फाड़ने
यही कह रहा था, मुझे
नहीं नहीं एक मिनट राजीव जी, राजीव जी एक मिनट।
लगते हैं आप रोने लगते हो। फिर
नहीं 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 नहीं
आशुतोष जी आप इतना तो,
मुझे याद उस डिबेट में मैं आपके साथ था जब आप रोने लगे थे।
नहीं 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 राज,
नहीं रोइएगा मत फिर आप जब कपड़े फटेंगे आपके।
हाँ तो अगर मुझे इजाजत हो तो मैं बोलूं फिर, मैं क्योंकि मैं मैं
आशुतोष जी आप आज इतना तो मान रहे बैकफुट पर है, गलती
आपका जो
मैंने नो,
हुई,
एडमिरल रामदास जी थे जिनको आपने बाहर का रास्ता दिखाया, जो लोकपाल थे, उस पर क्या
नोट किया है कुल तेरह मिनट। मैं
ठीक है ठीक है, अब अब जवाब लीजिए, जवाब लीजिए आशुतोष जी।
टिप्पणी आपकी? और आपने उनचास दिन में लोकायुक्त लोकपाल की नियुक्ति करने की
मैं जवाब दे दूं?
राजीव जी,
देखिए देखिए भाई
बात पे सरकार छोड़ने की बात की थी।
राजीव जी एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट।
आज 120 दिन हो गए दिल्ली में, आपने लोकायुक्त की नियुक्ति दिल्ली में क्यों नहीं की, इसके बारे में
राजीव जी,
राजीव जी,
जवाब दीजिए।
राजीव जी चार लोग हैं डिबेट में, बाकियों को भी बोलने दीजिए।
राज
आशुतोष जी,
ये सबसे बड़ा राजनीतिक भ्रष्टाचार है जो आप लोग कर रहे हैं पूरे देश के साथ।
देखिए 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 देखिए, मैं तो मैंने मैंने कहा ना कि मैं आज अपने आप को बड़ा सुकून में महसूस कर रहा हूं, क्योंकि मुझे लग रहा था कि आज मुझे कड़े कड़े सवालों के जवाब देने होंगे।
सुकून में तो आप होंगे ही, क्योंकि दिल्ली की लोगों ने आपको सत्तावन सीट दे दी, आपको पूर्ण बहुमत दे दिया,
दोनों ने एक दूसरे के कपड़े फाड़ के कुल तेरह मिनट पैंतालीस सेकंड,
राजीव जी, राजीव जी, राजीव जी, आपको रोकना पड़ेगा।
आपको काम करने के लिए बहुमत दिया था आशुतोष जी, ना कि इस
राजीव जी, राजीव जी,
कुल
कंट्रोवर्सी क्रिएट
राजीव जी,
तेरह मिनट,
करने के लिए।
आप बोलने नहीं दे रहे उनका, अभी उनको उनका जवाब होने दीजिए, पर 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 जवाब लेने दीजिए उनका, जवाब लेने दीजिए,
जब झूठ बोलेंगे, चैनल का टाइम वेस्ट करेंगे तो और क्या करें बताइए। मेरे सवालों का जवाब देना, एडमिरल रामदास पे जवाब दें, दिल्ली में लोकायुक्त की नियुक्ति पे जवाब दें।
जवाब ठीक ठीक ठीक, जवाब देने तो दीजिए उनको।
कुल हाँ, कुल कुल तेरह मिनट सत्तावन सेकंड दोनों साथियों ने बर्बाद किया और मेरे लिए एक सुकून की स्थिति पैदा की।
आपने पूरी दिल्ली बर्बाद कर दी आशुतोष जी,
राजीव जी अभी भी टीवी पे आ रहे हैं तो इनको लगता है कि जितना तेज मैं बोलूंगा,
आपने पूरी दिल्ली बर्बाद कर दी आशुतोष
राजीव जी नए नए टीवी पे आ रहे हैं तो लगता है
राजीव जी सुन,
पूरी दिल्ली को आपने नेस्त
जितना तेज
राजीव जी,
नाबूद
बोलूंगा आला कमान
राजीव
कर दिया।
उतनी उतना उतना इनको
जी, राजीव जी सुन लीजिए।
दिल्ली हमने बेहतरीन
तवज्जो देगा।
अच्छा, थोड़ी
दिल्ली बनाई थी,
ठीक है,
देर के लिए राजीव जी का फेडर बंद कर दें ताकि सुन पाए अभी क्या कह रहे हैं आशुतोष जी।
राजीव जी को बोलने दीजिए ना, राजीव जी को बोलने दीजिए। मैं मैं कह रहा हूं राजीव जी को बोलने दीजिए, नए नए टीवी पे आए हैं, इनको लगता है
तो दिल्ली जो आपने बदसूरत की है उस पर क्या कहना है आपका?
आप उनको सुकून ही दे रहे हैं ये करके।
जितना तेज बोलूंगा दस जनपद में आवाज उतनी तेजी सुनाई पड़ेगी और इनका प्रमोशन हो जाएगा, है ना, तेजी से आवाज सुनाई पड़ेगी, दस जनपद से इनका प्रमोशन हो जाएगा।
वो राजनीति हम लोग नहीं करते आशुतोष जी, राज्यसभा की राजनीति आपके यहाँ
राजीव जी,
कक्कड़ साहब को मैं सुनना, मुझे नहीं
चल रही है इतनी
राजीव जी,
लगता,
सीटों को लेकर के।
राजीव जी सुन लीजिए, सुन लीजिए।
मुझे मुझे
हर प्रश्न का जवाब है मेरे पास आकाश जी।
आशुतोष जी, आप, आप
और कक्कड़ जी को मैं सुन रहा था, मैं कक्कड़ जी कक्कड़ जी को सुन रहा था तो मुझे लगा था कि कक्कड़ जी को आईबीएन7 ने एक एक्सपर्ट के तौर पर बुलाया, मुझे नहीं पता था उन्होंने बीजेपी ज्वाइन कर ली हाल में आजकल। तो अब कक्कड़ जी के सवालों को मैं क्या जवाब दूं, मैं खाली संबित पात्रा के सवाल का जवाब देना चाहता हूं, जो उन्होंने कहा कि भाई इमरजेंसी जैसे हालात पैदा कर दिए गए। मैं साफ तौर पर कहना चाहता हूं कि अदालत ने पुलिस के कंडक्ट पर कहा है your notice seems to be farce. अदालत की टिप्पणी मेरी टिप्पणी नहीं है पुलिस के बारे में। अदालत ने यह कहा है when Tomar was cooperating why was in hurry to arrest him. यह अदालत की टिप्पणी, मेरी टिप्पणी नहीं, आम आदमी पार्टी की टिप्पणी नहीं है।
आशुतोष जी, आज क्या दिल्ली पुलिस को धन्यवाद देंगे?
और जहां तक अभी कथेरिया के बारे में बात करें, संबित पात्रा जी भूल गए हैं कि, कि
उन्होंने सच दिखा दिया आपको। क्या, क्या धन्यवाद देंगे दिल्ली पुलिस को? क्या कुछ शब्द वापस लेना चाहेंगे दिल्ली में
अरे राजीव त्यागी जी,
दिल्ली पुलिस को ये
इमरजेंसी जैसे
अच्छा
तो कहिए आशुतोष
हालात?
राजीव को बोलने दो भाई,
जी कि कम से कम एक गंदे एक गंदे व्यक्ति को आपकी आपकी संस्था से निकाल रहे हैं, वो आपकी मदद कर रहे हैं, वो कि एक गंदे व्यक्ति को निकालिए यहां से।
मैं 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 एक काम करता,
अभी तो मेरी जानकारी
जी
अरे भैया
के आठ लोग बाग और हैं।
आशुतोष जी,
अभी कथेरिया जी के बारे में, कथेरिया जी के बारे में उत्तर प्रदेश के राज्यपाल का सत्रह पेज का की चिट्ठी है जिसपे वो कह रहे हैं इनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, अदालत ने बरी कर दिया।
आशुतोष जी, आप बड़ी लकीर खींच के अपनी गलती छिपा रहे हैं क्या आज?
ये तो मैंने शुरू में कहा
तो अभी अभी कक्कड़ जी,
आशुतोष जी,
कि दोनों दल यही काम कर रहे हैं, बीजेपी और आम आदमी पार्टी, ये अपनी गलतियां छुपाने के लिए एक दूसरे पे दोषारोपण कर रहे हैं।
अरे भाई यार सुनो, मुझे लगता है कि एक काम, एक, एक काम करिए, एक काम करिए, जब राजीव त्यागी, एक काम करिए, जब राजीव त्यागी जी बोला करें तो थोड़ा साउंड अप कर दीजिए, हो सकता है दस जनपद में सुनाई पड़ जाए, हो सकता है दस जनपद में
वो चुप है, आपको सुन रहे हैं, सुन रहे हैं, सुन रहे हैं।
ये राजनीति हम लोग नहीं करते आशुतोष जी।
सुनाई पड़ जाए, राजीव जी का फायदा हो जाएगा। आप अप कर दीजिए साउंड, अप साउंड करा दीजिए राजीव जी जब भी बोले।
आप आप सुनिए, आप लोगों की राजनीति है कि राज्यसभा में कैसे पहुंचे कुछ
हाँ हाँ
एक मिनट, वो
लोग बाहर, वो झगड़ा आपके चल रहा है, उसमें आप भी शामिल हैं आशुतोष जी कि राज्यसभा में कैसे पहुंचू मैं।
नहीं
हो सकता है आपका प्रमोशन हो जाए, राज्यसभा में पहुंच जाए आप।
नहीं अभी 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 आवाज दस जन,
मेरी शुभकामनाएं हैं कि आप राज्यसभा में पहुंचे, एक आप प्रखर
मैं आपको दोनों को रोक रहा
अभी आवाज दस
वक्ता हैं
हूं, आप
जनपद नहीं पहुंची,
और झूठ
सबको रोक रहा हूं।
थोड़ा और ते, और तेज बोले।
बोलने में माहिर हैं आप, तो आप पहुंचने चाहिए वहां पे।
राजीव जी, राजीव जी आप प्रोवोक ना हो, जवाब सुन ले, जवाब, जवाब, जवाब सुन ले, जवाब सुन ले, जवाब, जवाब सुन ले।
मैं प्रोवोक नहीं हो रहा हूं, मैं तो शांति से जवाब दे रहा हूं, हंस के जवाब दे रहा हूं,
आखिरी तीस सेकंड आशुतोष जी।
झूठ ही बोलेंगे।
मैं भाई राजीव जी की आवाज, राजीव जी की आवाज अभी दस जनपद नहीं पहुंची है, अगर और तेज बोलेंगे तो हमारे ख्याल से बेहतर होगा, सुनाई पड़ जाएगी, उनका प्रमोशन हो जाएगा।
अरे दस जनपद ने देश को बहुत बेहतर देश बना
मैं बार-बार कह
ठीक
के दिया
रहा था कि दिल्ली
है, ये, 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 ये
दस साल।
की अदालत
मामला
अब आपसे मैं
ने
आशुतोष जी आज, आशुतोष जी बहुत स्मार्ट आज गेम खेल रहे हैं, आपको प्रोवोक करके वो सवालों से बच रहे हैं जवाब देने से।
कहना चाहूंगा आप दिल्ली बेहतर बनाएं। आशुतोष जी नहीं नहीं नहीं, कोई प्रोवोक नहीं हो रहा हूं मैं, जवाब ही नहीं है इनके पास, सिर्फ झूठ बोलेंगे, वादा खिलाफी करेंगे लोगों के साथ।
नहीं नहीं, अभी वक्त, अभी, अभी वक्त है आज के सवाल का और जनता की राय का।
जनता की राय देख लीजिए, एनटीआई।
हमने लोगों से यह पूछा था, आशुतोष जी ध्यान दीजिएगा, क्या फर्जी डिग्री केस में फंसे तोमर पर केजरीवाल धोखा खाने का ड्रामा कर रहे हैं? इसके जवाब में हमें हजारों की संख्या में जो जवाब मिले उसमें पिचासी फीसदी लोगों ने हां में जवाब दिया है। पिचासी फीसदी लोग कह रहे हैं केजरीवाल ड्रामा कर रहे हैं नहीं समझने का, और सिर्फ पंद्रह फीसदी लोग नहीं में जवाब।